Hi everyone, मैं हूं जागेश्वर और स्वागत करता हूं आपके अपने वर्चुअल क्लास JaggyTech पर। फ्रेंड्स, पैटर्न सीखने की सीरीज में ये मेरा पैटर्न नंबर थर्ड है। चलिए हम लोग इस पे डिस्कस करते हैं कि इस तरह का पैटर्न को हम लोग किस तरह से अचीव करेंगे। हमारा फर्स्ट स्टेप क्या था कि फर्स्ट हम लोग क्या करेंगे, टेबल क्रिएट करेंगे। मैं ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हूँ सो दैट टाइम रिड्यूस हो। ओके, ये टेबल में आपको करना क्या है, फर्स्ट स्टेप कि आपको सब एज इट इज़ जो क्वेश्चन है उसको आपको फिल कर देना है। ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव सभी में आपको फिल कर देना है। ठीक है, इसी तरह से आपको one two three four five आपको सभी सेल में फिल करना है। ओके, ये पूरा सेल हम फिल कर चुके हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे ये जो मेरा है इसको बोलेंगे हम लोग रो, रो और ये हमारा कॉलन है। ठीक है, टोटल नंबर ऑफ रोज कितना है, टोटल नंबर ऑफ रोज फाइव है। Okay, and total number of column कितना है, फाइव है। इट मीन्स आपको यहाँ से ये चीज़ पता चल गया कि आपका जो कंडीशन चलेगा लूप का वो अप टू फाइव चलेगा। ठीक है, फाइव तक आपको कंडीशन को चेक करना है from one to five. Okay, row equal to one, then row is less than equal to five, similarly colon equal to one and colon is less than equal to five. ये आपको कंडीशन पता चल गया है। ठीक है, अब आपको इसमें लॉजिक अप्लाई क्या करना है कि प्रिंट किस तरह से हो रहा है मेरा डेटा। ठीक है, जो हम लोग को नंबर फॉर्मेट प्रिंट हो रहा है one two three four five one two three four five, वो किस तरह से प्रिंट हो रहा है। तो फर्स्ट आते हैं हम लोग फर्स्ट रो। ठीक है, ये हमारा है फर्स्ट रो। फर्स्ट हम लोग देखते हैं कि फर्स्ट रो में क्या हो रहा है। फर्स्ट रो में आपको one two three four five means क्या है कि आपका कॉलन में इंक्रीमेंट हो रहा है। ठीक है, कॉलन फर्स्ट, फर्स्ट कॉलन में वन था, सेकंड कॉलन में टू हो गया, थर्ड कॉलन में थ्री है, फोर्थ कॉलन में फोर, फिफ्थ कॉलन में फिफ्थ है। ठीक है, उसके बाद क्या है, लाइन ब्रेक। देन सपोज कि आए हम लोग किसमें, रो नंबर टू में। ये मेरा क्या है, रो टू है। रो टू में भी क्या हो रहा है, सेम रिपीटेशन हो रहा है कि कॉलन वन, ये हमारा क्या है, ये हमारा क्या है, कॉलन वन है। कॉलन वन में क्या हो रहा है, कॉलन वन में वन है, देन कॉलन टू में टू, कॉलन थ्री में थ्री है, कॉलन फोर में फोर है, ठीक है, एंड कॉलन फाइव में क्या है, फाइव है। मीन्स मेरा ऑलवेज क्या हो रहा है, मेरा रो कुछ भी हो, ठीक है, हर एक रो का इम्प्लीमेंटेशन में क्या हो रहा है कि आपको कॉलन रिपीट कर रहा है बार बार। कॉलन आपका वन टू फाइव टाइम्स क्या हो रहा है, एवरी टाइम रिपीट कर रहा है। तो आपको जो प्रिंट करोगे उसमें प्रिंट क्या करना है, आपको कॉलन को प्रिंट करना है। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने रो को प्रिंट किया था, ठीक है, जिसके कारण से हम लोग अचीव कर रहे थे क्या, one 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 two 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 two, इस तरह से मेरा पैटर्न था। ठीक है, ये पैटर्न मेरा चेंज है, इसमें हम लोग को क्या करना है, कॉलन को अचीव करना है। ठीक है, चलते हैं हम लोग इसका फर्स्ट प्रोग्राम्स करते हैं, कोड लिखते हैं, उसको रन करते हैं, उसके बाद फिर से हम लोग उसको कोड को समझेंगे स्टेप बाय स्टेप। ठीक है, Dev C plus plus software मैं यूज कर रहा हूँ, आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हो। अगर आपके पास डेव सी प्लस प्लस नहीं है तो आप टर्बो में भी कोड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Hash include stdio dot h in main function. After that मुझे कुछ वेरिएबल्स चाहिए, इंट एक चाहिए रो, एक चाहिए कॉलन। ओके, देन For row equal to how much one, then row is less than equal to five, then row plus plus, row plus plus, after that for, अब हम लोग क्या करेंगे, इनर लूप चला रहे हैं, ठीक है। For colon, colon equal to one, then colon is less than equal to five, then colon plus plus, then यहाँ पे आपको प्रिंट करना है print F percentile D. Then आपको यहाँ पे प्रिंट क्या, क्या करना है, कॉलन को प्रिंट करना है। कॉलन प्रिंट करने से क्या होगा, आपको कॉलन एवरी टाइम रिपीट करेगा वन टू फाइव, तो always one two three four five, one two three four five आपको आउटपुट में आएगा, ठीक है। देन एक रिपीटेशन हो जाने के बाद क्या है, लाइन ब्रेक है, तो print F slash N, okay, return zero, save the code pattern three dot C, okay. Then save as type को आपको सी सोर्स में लाना है, ठीक है। देन सेव, ओके, उसके बाद compile and run. Compile and run करने के लिए आपको एग्जीक्यूट बटन पे क्लिक करना है। देन कंपाइल एंड रन का यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है, उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको आउटपुट मिलेगा, आप देख सकते हो one two three four five, one two three four five, जो मेरा जिस तरह से हम लोग को चाहिए था उस तरह से मुझे आउटपुट आ रहा है। अब इस कोड को समझते हैं, ठीक है। मैं यहाँ से इसे कॉपी करता हूँ, ओके। एक कोड है हमारा, फर्स्ट देखना क्या, row equal to one, row is less than equal to five, तो आपको यहाँ पे कंडीशन चेक करना है कि row equal to one means one is less than equal to five, yes condition true, one is less than equal to five. Then colon में आना है, फिर कॉलन में फिर से सेम चीज़ है कि one is less than equal to five, one is less than equal to five, yes one is less than equal to five, तो प्रिंट एफ कॉलन, तो कॉलन को प्रिंट कर रहे हैं तो कॉलन में भी वैल्यू क्या वन है, तो क्या प्रिंट हो जाएगा, वन प्रिंट होगा। उसके बाद मेरा फॉर लूप एंड हो रहा है, तो क्या होगा, फॉर लूप एंड होगा तो फर्स्ट कहाँ जाएगा, कॉलन प्लस प्लस होगा, कॉलन का वैल्यू क्या हो गया, वन से हो गया टू। देन फिर से कंडीशन चेक होगा कि आपका two is less than equal to five, yes condition true, तो फिर से कॉलन प्रिंट कर रहे हैं तो कॉलन में यहाँ पे क्या प्रिंट होगा, टू, ओके। उसके बाद फिर से कॉलन प्लस प्लस, तो कॉलन का वैल्यू हो जाएगा three, three is less than equal to five, condition true, three. Then फिर से कॉलन प्लस प्लस, कॉलन का वैल्यू हो जाएगा four, four is less than equal to five, condition true. Then colon का वैल्यू फिर से इंक्रीमेंट होगा और इस बार ये होगा कॉलन का value five, then five is less than equal to five, yes five is not less than but five is equal to five, तो ये भी कंडीशन मेरा ट्रू होगा। तो क्या प्रिंट होगा, कॉलन में इस टाइम क्या है फाइव, तो फाइव प्रिंट होगा। फिर से कॉलन इंक्रीमेंट होगा, अब कॉलन का वैल्यू क्या हो गया सिक्स, तो अब यहाँ पे आप बताओ six is less than equal to five, क्या condition true, no, condition false. जब कंडीशन फॉल्स हो जाएगा तो फिर कंपाइलर क्या करेगा, इनर फॉर लूप का स्किप करेगा, ठीक है, ये पार्ट को स्किप करेगा। उसके बाद आएगा इस नेक्स्ट पार्ट में जो कि है print F slash N, slash N का मतलब क्या है, न्यू लाइन, ठीक है। अब ये लाइन को ब्रेक करेगा और इस लाइन में आएगा कर्सर मेरा, ठीक है, सेकेंड लाइन जिसे हम लोग बोल सकते हैं रो टू, ओके। अब मेरा आउटर लूप यहाँ पे एंड हो रहा है, तो आउटर लूप एंड होने से पहले क्या आ जाएगा, मेरा कर्सर जाएगा रो प्लस प्लस में, और रो का वैल्यू क्या हो जाएगा टू, ठीक है, two is less than equal to five. अब आप कंडीशन आपको यहाँ पे चेक करना है रो के लिए कि is two is less than equal to five, two is less than equal to five, yes condition is true. Then फिर से आपको क्या हो रहा है, colon equal to one, means again inner loop में कॉलन को हम लोग फिर से असाइन कर रहे हैं वन से, ठीक है, चूंकि हमको वन कॉलन से ही चाहिए। Then one, one is less than equal to five, condition true, तो फिर से यहाँ प्रिंट होगा आपका one. Similarly two is less than equal to five, condition true, three is less than equal to five, condition true, four is less than equal to five, condition true, then five is less than equal to five, not less than but five is equal to five, so five condition true होगा। तो फिर से one two three four five print करेगा। देन फिर से क्या होगा कि आपका सिक्स आएगा कॉलन का वैल्यू, ठीक है, तो कंडीशन फॉल्स। देन अगेन क्या होगा, प्रिंट एफ लाइन ब्रेक। उसी तरह से आपका ये प्रोसेस चलता रहेगा जब तक आपका रो का वैल्यू क्या है फाइव है। सिक्स जब हो जाएगा मेरा रो तो मेरा आउटर लूप ही फॉल्स हो जाएगा, तो फिर इनर लूप में मेरा कर्सर आएगा नहीं, तो फिर सिर्फ इतना प्रिंट करेगा जो कि मेरा आउटपुट, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आया हो कि लॉजिक इसका किस तरह से हम लोग इस तरह का नंबर सिस्टम को प्रिंट करेंगे। अगर आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.